एक्सेलरेशन बोलो जीरो होता है एक्स डायरेक्शन में, तो आप डायरेक्ट क्या लिख सकते हो, स्पीड अगर यू है तो डायरेक्ट कितना डिस्टेंस एक्स कवर होगा, डिस्टेंस बराबर स्पीड इनटू टाइम डायरेक्ट। नीचे आने पे सब कुछ स्पीड बढ़ती है, इस वाली में एच वाली में कोई चेंज नहीं आता है। तो बेसिक इक्वेशंस ऑफ मोशन हो जाती है बेटा, जिसके ऊपर अपन ने बहुत सारे सवाल कर रखे। वाई में स्पीड जीरो ही है, हॉरिजॉन्टल में सारी स्पीड किस में है, एक्स में, तो क्या हो जाएगा, time of flight under two H by G हो जाएगा। बेसिक बेसिक बात है, कुछ ऐसा बहुत टफ नहीं है, ठीक है। जिससे फेंकते हैं वो एंगल ऑफ क्या बोलते हैं उसको, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन बोलते हैं, थीटा पी। जिस पे आके टकराता है एंगल ऑफ स्ट्राइक बोलते हैं, थीटा एक्स, प्रोजेक्शन ऑफ स्ट्राइक का एंगल हो गया, ठीक है। ए, बच्चा पार्टी मजा मा, कैसे हो आप लोग, और बताओ क्या हाल चाल। तो ये है आपका 30 मिनट रिविजन्स मोशन प्लेन का पूरा चैप्टर अपन 30 मिनट्स में कर देंगे कंप्लीट। इसमें न्यूमेरिकल्स नहीं होंगे, दिस इज द एक तरीके से माइंड मैप टाइप समझ लो आप है, या फिर इस तरीके का लेक्चर है कि आपको झटाक से सवा जब एक बार पढ़ोगे चैप्टर पूरा आ जाएगा। 30 मिनट ज्यादा बोल रहा हूँ, I try to do it in 15 minutes, ठीक है। तो 15 मिनट के अंदर चैप्टर निपटाएंगे अपन। ये बस ऐसा पढ़ के एक बार चले जाओ, सब कुछ झटके से याद आ जाएगा, ठीक है। This is the end goal, ठीक है, कि एग्जाम के जस्ट पहले वाले दिन क्या कर सकते हैं अपन। चालू करते रिवीजन बेटा, ठीक है। सबसे पहले आपको मोशन प्लेन में आना चाहिए Vector components बेटा। तो जैसे ये वेक्टर है कोई भी ए, एंगल अगर थीटा पर है तो देखो उसके कंपोनेंट इधर क्या हो जाएगा, ए का कॉस थीटा और ए का साइन थीटा। और अगर थीटा वर्टिकल से दे रखा है आपको, थीटा ए दे रखा है आपको वर्टिकल से, तो कंपोनेंट क्या हो जाएगा बेटा, ए का कॉस थीटा और ए का साइन थीटा, पलट जाता है बेटा, और कुछ नहीं। सिंपल सी बात होती है। जब भी थीटा आप हॉरिजॉन्टल की जगह वर्टिकल से दे देते हो, साइन और को एक्सचेंज हो जाती है चीजें। बहुत सिंपल सा Vector component अपन को निकालना आ गया। फर्स्ट स्टेप ये होती है, ठीक है। सेकंड बात करेंगे वाई डायरेक्शन की बात है। Projectile या कोई भी मोशन में वाई डायरेक्शन में क्या होता है, ग्रेविटी लगती है बेटा। तो किसी को भी ऊपर यू से फेंका मैंने, नीचे लगेगी ग्रेविटी, तो इक्वेशंस ऑफ मोशन सारी की सारी लग जाती है यहाँ पे। V is equal to U minus G T, H is equal to U T minus half G T square, second equation of motion. और थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होती है, वी स्क्वायर बराबर U square minus two G H. Fourth अपन जो यूज करते हैं कई बार, एच बराबर v plus U by two into G into time. और अपनी एक और इक्वेशन कौन सी लग जाती है, एच एन एथ की इक्वेशन क्या होती है वो, u प्लस ये माइनस हो जाएगा two N minus one G by two. Simple simple equations of motion होती है। वहीं पर अगर आप क्या करो इसमें ही बेटा, इसमें अगर आप क्या करो ऊपर से नीचे कोई भी चीज फेंको, नीचे फेंका आपने यू से, जी है, यहाँ पे जी क्या होगा, स्पीड को बढ़ाएगा, तो यही सेम चीज क्या हो जाएगी यहाँ पे, एक सेकंड रुकना बच्चों, इसको सेट एज बैकग्राउंड कर देता हूँ। तो देखो क्या हो जाएगी, यही यही सेम इक्वेशन यहाँ पे रिपीट हो जाएगी, बस माइनस की जगह प्लस आ जाएगा, क्योंकि नीचे आने पे सब कुछ स्पीड बढ़ती है। इस वाली में एच वाली में कोई चेंज नहीं आता है। तो बेसिक इक्वेशंस ऑफ मोशन हो जाती है बेटा, जिसके ऊपर अपन ने बहुत सारे सवाल कर रखे हैं, ठीक है। सेकेंडरी कुछ चीजें और, अगर आप ड्रॉप करते हो किसी भी चीज को, इफ यू ड्रॉप समथिंग ऊपर से, अगर आपने ड्रॉप कराए तो अगर थोड़ी देर बाद उसकी स्पीड यू है तो आप यू और टाइम टी लग रहा है और डिस्टेंस एच हाइट गिरा है, तो यू बराबर under root two G H और टाइम बराबर under root two H by G use कर सकते हो आप। तो ये फर्स्ट बेसिक फॉर्मूले होते हैं बेटा, जो पिछले वाले चैप्टर के होते हैं, जो इस चैप्टर में बहुत ज्यादा काम आते हैं। यहाँ तक समझ में आया बच्चों, बताओ क्लियर है? तो चलो एकदम बेसिक बात अपन ने कर ली, सिंपल सिंपल बातें, इसमें कुछ भी टफ नहीं है, ठीक है। अब यही सेम बातें एक बार फिर से देखो, पर अब अपन यू की जगह यू वाई लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि वाई डायरेक्शन में फेंका गया है, ठीक है। देखो तो सेम इक्वेशन अपन लिखेंगे, ऊपर फेंकने वाली इक्वेशन क्या हो जाएगी, u v in y direction is u in y direction minus g t, same equation है और कुछ नहीं, ठीक है। H is equal to u in y direction t minus half g t square, ठीक है। वी वाई का स्क्वायर इज यू वाई का square minus two g h, same equation है, बस वाई वाई लिख देते हैं वी और यू के नीचे। एच बराबर u in y plus v in y by two into time, और एच एन बराबर क्या हो जाएगा, u in y minus two n minus one g by two. Same equations बेटा, सब कुछ सेम सेम अपन चलाएंगे, वापस से लिखेंगे एक बार। और जब ये यू ऊपर की जगह क्या हो जाएगी, नीचे फेंकी आपने यू से, तो सब प्लस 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 आ जाएगा बस। और वहीं पे जब ड्रॉप करा आपने तो v in y बराबर under root two g h हो जाएगा ड्रॉप केस में, और टाइम इन टाइम तो क्या ही होता है, under root two h by g हो जाएगा, टाइम में एक्स वाई कुछ ना होता है। तो बहुत बेसिक बेसिक चीजें होती है बेटा, जो ऑलरेडी अपन सब पढ़ चुके हैं और बहुत बेसिक है, इसमें कुछ भी बहुत टफ वफ नहीं होता है बेटा। तो ये आपका बिल्कुल बेसिक चीजें हो गई। साथ में अपन ने मैजिक नंबर्स पढ़े थे बेटा, उसका भी थोड़ा सा यूज हो जाता है वाई डायरेक्शन की बातों में। मैजिक, अब यू वाई को आप एक चीज याद रखना, अगर ऐसा कंपोनेंट लेना अपन ने सीखा, ऐसे यू फेंका थीटा पे, तो इधर क्या आता है यू का साइन थीटा, जस्ट अभी पढ़ा अपन ने, तो यू वाई को यू का साइन थीटा भी लिख सकते हैं। तो इक्वेशन उससे और रिफाइन हो जाएगी। वही सारी इक्वेशन जिसमें यू था उसमें यू वाई करा, क्योंकि यहाँ पे एक्स और वाई दो डायरेक्शन होंगे, वाई में लगता है ग्रेविटी की इक्वेशन सारी की सारी, फिर यू वाई को ही यू साइन थीटा रख दिया बाद में, तो आपका और काम ईजी हो जाएगा, ठीक है। इजी इजी बात है, इसमें कुछ भी टफ नहीं होता है, ठीक है। अब वाई डायरेक्शन की बातों में एक चीज और देख लेते हैं, मैजिक नंबर्स और गैलीलियो का लॉ। मैजिक नंबर्स क्या होते हैं बेटा?
कि अगर आपने किसी को भी ड्रॉप करा है तो पहले एक सेकेंड में वो कितना गिरता है, फाइव मीटर, फिर वन सेकेंड में फाइव मीटर, फिर उसके बाद ट्वेंटी मीटर दो सेकेंड्स के अंदर, तीन सेकेंड्स के अंदर कितना गिरता है, forty five metre, then eighty metre, one twenty five metre और वन एटी मीटर। चार सेकेंड, पाँच सेकेंड, छः सेकेंड, तो बेसिक रिवीजन हो जाता है इससे। और अगर बात करें एक एक सेकेंड की, फर्स्ट सेकेंड में, सेकेंड सेकेंड में, थर्ड सेकेंड में, फोर्थ सेकेंड में, फिफ्थ सेकेंड में और सिक्स्थ सेकेंड में, तो उसमें ये गिरता है फाइव मीटर, फिर fifteen metre, twenty five metre, thirty five metre, forty five metre, fifty five metre and so on. ये ratio चलता है। क्या ratio होता है बेटा इसका? X, three x, five x, seven x, odd number nine x, ये ऑड नंबर का ratio चलता है इसमें, ठीक है। और इसमें ratio क्या चलता है? X, four x, nine x, फिर क्या आ जाएगा बेटा अपना सिक्सटीन एक्स स्क्वायर का ratio चलता है, वन का, टू का, थ्री का, फोर का, फाइव का, एक्स, ये सेम ratio चलता है। एक्स फाइव ले लेते हैं अगर एक एक सेकेंड की बात होती है तो। तो ये मैजिक नंबर और गैलीलियो ratio की बात थी। तो इतना अपन ऑलरेडी लेकर आए हैं वन डी से, जो सब टू डी में यूज होगा फिर से, ठीक है। चलो एक्स direction की बातें करें। एक्स direction बहुत सिंपल है। एक्स direction में नो एक्सेलरेशन, या एक्सेलरेशन बोलो जीरो होता है एक्स direction में, तो आप डायरेक्ट क्या लिख सकते हो, स्पीड अगर यू है तो डायरेक्ट कितना डिस्टेंस एक्स कवर होगा, डिस्टेंस बराबर स्पीड इनटू टाइम डायरेक्ट। या इसी को अपन अब क्या लिखेंगे, एक्स बराबर you x into time, या एक्स बराबर u cos theta into time, क्योंकि यू अगर थीटा पे दिया है तो एक्स direction में क्या हो जाएगा, यू का कॉस थीटा कंपोनेंट, और वाई में क्या हो जाएगा बेटा, यू का साइन थीटा। सिंपल सिंपल चीजें होती है बेटा। This was all the basic चीजें जो आप वन डी से लेकर आए हो, जो इस चैप्टर में डायरेक्ट यूज में आएगी। तो थोड़ा सा इस चीज पे ध्यान रखना, ठीक है। चलो स्टार्ट करें अगली चीज, Projectile और मोशन और उसके types, ठीक है। तो अपन मेनली बहुत सारे Projectile होते हैं। कैसे Projectile हो सकते हैं? आपने ग्राउंड से कोई चीज फेंकी ऐसे ऑब्लिक, जूम जाके वापस ग्राउंड पे आ गई, इसको बोलते हैं ग्राउंड टू ग्राउंड, या ऑब्लिक भी बोल देते हैं कई बार, ग्राउंड टू ग्राउंड लिख दिया, ग्राउंड टू ग्राउंड, अरे चल भाई, हाँ ग्राउंड टू, अरे चल नहीं रही तो, हाँ ग्राउंड टू ग्राउंड Projectile भी बोलते हैं, ठीक है। फिर अगला क्या होता है, अपन ने कोई हाइट से फेंक दी कोई भी चीज, ट्यू, सिर्फ सिर्फ ऐसे सीधे ट्यू ऐसे फेंकी, सीधे जाके ट्यू जाके टकरा जाएगी, तो चुक, इसको अपन क्या बोलते हैं, Horizontal projectile बोलते हैं, मेनली इन दोनों की ही बातें होती है, बाकी फिर बहुत सारे टाइप के Projectile बन सकते हैं। जैसे ये एक हाइट से आपने फेंका है, तो अब हाइट से आप जरूरी नहीं ऐसे फेंको, आप हाइट से ऐसे ऊपर ही फेंक सकते हो, जूम ऐसे भी आ सकता है, नीचे भी फेंक सकते हो डायरेक्ट जूम ऐसे आ सकता है, इधर तो कभी नहीं जाए, ऐसा आ सकता है, नीचे फेंक दिया आपने तो ठीक है। और बहुत सारे बन सकते हैं। जमीन से आपने फेंका जूम, जाके झटाक कोई हाइट पे लग जाए, ऐसा बन जाए, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे टाइप के आपके प्रोजेक्टाइल्स बन सकते हैं। मेनली ग्राउंड टू ग्राउंड और हॉरिजॉन्टल की बात अपन करते हैं, दो ही टाइप के Projectile मेनली अपन बात करेंगे इस चैप्टर में, क्योंकि बाकी सबका कोई बहुत सेंस नहीं, सवाल भी नहीं आते, और लगभग ये वाला जो है स्टैंडर्ड है सब में लग जाता है, थोड़ा थोड़ा सा वेरिएशन होता है और कुछ भी नहीं होता, ठीक है। चलो बात करें टाइप वन क्वेश्चन थियरी में। थियरी में एक बहुत सिंपल टाइप का क्वेश्चन आता है बेटा हमेशा, कि आपको समझना पड़ेगा वाई डायरेक्शन में जो होता है, अगर कोई स्पीड नहीं है, एक्स की स्पीड से टाइम कंट्रोल नहीं होता। टाइम ऑफ फ्लाइट हमेशा किससे कंट्रोल होता है? टाइम ऑफ फ्लाइट ले लो, हवा में रहने का टाइम जो होता है, या जो आपका हाइट होती है, ये सिर्फ स्पीड इन वाई डायरेक्शन से कंट्रोल होता है। एक्स का इसमें कोई रोल ही नहीं होता बेटा, ठीक है। क्योंकि हाइट कितना ऊपर जाएगा या कितने टाइम में नीचे आएगा, ये सिर्फ कौन कंट्रोल करता है बेटा? वाई डायरेक्शन की स्पीड। एक्स में तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, ठीक है। तो अगर मैंने किसी को ऐसा बोला, मैंने यहाँ पे ड्रॉप कर दिया, गिर गया, या किसी को इधर दस की स्पीड से फेंक दिया, तो भी वाई में तो जीरो ही है देखो। या किसी को मैंने ऐसे पांच सौ की स्पीड से फेंक दिया भैया, दूर जाके ऐसा गिरा, सब में सब में जो गिरने का टाइम ऑफ फ्लाइट है one under root two h by g ही आएगा, वो सेम ही रहेगा, वो सेम ही रहेगा अगर हाइट एच है तो। बात समझ में आई बेटा? क्योंकि वाई डायरेक्शन में तो कोई स्पीड ही नहीं थी ना, हॉरिजॉन्टल फेंका है सबको, सबको सबको हॉरिजॉन्टल फेंका है। हाँ ऐसे ऊपर या नीचे फेंक दिया तो फर्क पड़ जाएगा, पर अपन सिर्फ हॉरिजॉन्टल की बात कर रहे हैं, ठीक है। वाई में स्पीड जीरो ही है, हॉरिजॉन्टल में सारी स्पीड किस में है? एक्स में, तो क्या हो जाएगा? Time of flight under root two h by g हो जाएगा। बेसिक बेसिक बात है, कुछ ऐसा बहुत टफ नहीं है, ठीक है। अगला देखिए, अगले टाइप टू क्वेश्चन आता है Direct formula बेस्ड। इसमें डायरेक्ट आपको क्या तीन सवाल आ सकते हैं, टाइम, हाइट और रेंज, तीन के ऊपर बातें होती है। क्या बातें होती है फटाफट से देख लेते हैं, ईजी है, एकदम मुश्किल मुश्किल नहीं है। देखो क्या बातें होगी, देखो इसमें क्या होगा, सबसे पहले आपको टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने को बोलेंगे, तो ऊपर जाने में ऐसे Projectile कोई भी ऐसे ऐसे जाकर ऐसे आएगा अगेन, तो जो ऊपर जाने में टाइम लगता है वो आप इक्वेशन ऑफ मोशन से निकालते हो। इस टाइम को बोला टी वन, ये आता है निकल कर यू बाई जी। किसे निकालोगे आप? V is equal to u plus a t रखोगे या यू माइनस जी टी रखा आपने वाई डायरेक्शन में। सबसे ऊपर वाई में स्पीड क्या हो जाएगी? जीरो, सिर्फ एक्स में रहेगी स्पीड, देखो यहाँ पे जीरो बराबर u minus u y minus g t, t one बोलो उसको, तो ये टी वन आ जाएगा u by u y by g.
ठीक है। तो ये टी वन टाइम ऑफ आधा टाइम जो है यू बाई जी हो गया, सेम नीचे आने का टाइम टी टू भी कितना हो जाएगा, यू बाई जी हो जाएगा। तो टोटल हवा में रहने का टाइम ऑफ फ्लाइट ऐड कर दो, टू you बाई जी हो जाता है। सिंपल सी बात होती है बेटा। सिमिलरली हाइट निकालेंगे, कैसे निकालेंगे बेटा? हाइट निकालने का तरीका भी सिंपल है, आप सेकेंड इक्वेशन लगा दो, एच बराबर U Y minus half G T square, U Y T minus half G T square, अरे ये लग जाएगी। अगेन ऊपर सबसे ऊपर जब जाओगे हाइट तब ऑलरेडी आपको आधे हाइट का ये टाइम पता है, तो यहाँ से निकाल सकते हो, या फिर, या फिर थर्ड इक्वेशन लगा दो, वी वाई का स्क्वायर बराबर यू वाई का square minus two G H, ये जीरो हो जाएगा वी वाई सबसे ऊपर वाली जगह पे, तो यू वाई क्या निकल के आ जाएगा आपका टू जी, यू वाई का square two G H, H बराबर यू वाई का स्क्वायर बाय टू जी। तो हाइट क्या निकल के आ जाएगी, यू वाई का स्क्वायर बाय टू जी, और यू वाई को आप you sine theta लिख सकते हो, two U sine theta by G, U square sine square theta by G. Simple सी बातें होती है बेटा, याद रखना थीटा हमेशा हॉरिजॉन्टल से देते हैं, वर्टिकल से कभी दे दिया ना अगर तो सारे साइन का कॉस, कॉस का साइन हो जाता है और बहुत फर्क नहीं पड़ता। आखिरी सवाल जिससे पूछते हो पूछते हैं रेंज का डायरेक्ट फॉर्मूले में, तो रेंज का डायरेक्ट फॉर्मूला कैसे निकालते हैं अपन, बहुत सिंपल है, यू एक्स इंटू टाइम से निकालते हैं, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में आएगी रेंज। देखो ये आर रेंज है, तो डिस्टेंस कवर करा जब वापस आया, U X into time of flight, इसमें टाइम ऑफ फ्लाइट की वैल्यू रख के सॉल्व करो, ये निकल गया था two U X U Y by G, या इसको अपन बोल सकते हैं two U square sine theta cos theta by G, या U square sine two theta by G, क्योंकि two sine theta cos theta sine two theta हो जाता है। तो ये तीन डब्बे में डाल रहा हूँ फॉर्मूले जो डायरेक्ट क्वेश्चनों में आते हैं। This are the first type of direct question जिसके ऊपर भर भर के पीवाईक्यू है। डायरेक्ट जैसे बोला दो हाइट का ratio बताओ, दोनों हाइट के फॉर्मूला लगा दो। बोला हाइट सेम है, एंगल बताओ कितना कितना होगा, हाइट सेम कर दो, फॉर्मूला लगाते, इसकी हाइट क्या होगी, इसकी दो की रेंजेस में सेम है। आगे ना आपको सिंपल तरीके से सॉल्व करना होता है, कुछ टफ नहीं होती चीजें बेटा, ठीक है। तो type one direct formula based question आते हैं, ये आपको समझ में आ गया। बेसिक सवाल डायरेक्ट फॉर्मूला याद ही हो गए होंगे आपको वैसे तो चैप्टर के साथ में। तो टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला अपन ने पढ़ लिया है। अच्छा अब इसमें फिर एक बार फिर से फटाफट से देख लेते हैं। टाइम ऑफ फ्लाइट क्या निकल के आता है, ऐसे Projectile का जूम ऐसे निकल कर आ जाता है कितना, टू यू वाई बाई जी या two U sine theta by G. Oblique के बाद अगर बात करूं हॉरिजॉन्टल का, ट्यू ऐसे फेंका, टू ये गिर गया यहाँ पे, हाइट एच से फेंका है। इसका टाइम ऑफ फ्लाइट क्या निकल कर आ जाएगा बेटा, under root two H by G, जो कि जितने ड्रॉप होने में टाइम लगता है, वाई में तो ड्रॉप ही करा है आपने, तो under root two H by G आ जाएगा इसका time of flight. Simple simple चीजें होती है, स्ट्रेट लाइन में गिरेगा ये, सिंपल सिंपल बातें होती है, ठीक है, कुछ मुश्किल नहीं है। अगला देखें, मैक्सिमम हाइट ऑलरेडी बात कर चुके हैं अपन।
मैक्सिमम Height अगर एच तक जाती है, एच क्या बोलते हैं अपन, U Y square by two G या U square sine square theta by two G. Direct direct चीजें होती है बेटा। और आखिरी रेंज का फॉर्मूला हो जाता है। रेंज कैसे निकालते हैं बेटा, यहाँ पर आ जाएगा, रेंज का फॉर्मूला बन जाता है two U X U Y by G या two U square sine theta cos theta by G. सबसे बेसिक फॉर्मूला रेंज का तो क्या होता है, ये सबसे बेसिक नहीं है, सबसे बेसिक फॉर्मूला रेंज का हमेशा क्या होता है, U X into time of flight, यही होता है। शुरुआत यहीं से होती है, फिर सब डेरिवेशन इसी से निकलते हैं बेटा, ठीक है। और आखिरी में क्या होता है, U square sine two theta by G. Horizontal की बात करें बेटा अगर, तो Height एस से आपने फेंका है, ट्यूं आके गिर जाएगा, इसका रेंज क्या हो जाएगा, again U X into time of flight. U X तो सिर्फ यू है जिससे आपने फेंका है, टाइम ऑफ फ्लाइट इसका पता है under root two H by G होता है, तो ये निकल कर आ जाती है बेटा चीजें। टाइम ऑफ फ्लाइट इसका क्या था, टू, इसका two U Y by G था, देखो U X two U Y by G रखा, फिर सब सॉल्व करा अपन ने। सबसे बेसिक फॉर्मूला बेटा जो होता है रेंज का वो हमेशा यही होता है, हर Projectile पे वैलिड होता है, U X into time of flight. फिर वो टाइम ऑफ फ्लाइट इसका इसका अलग है तो अकॉर्डिंगली रख के सॉल्व कर दिया, ठीक है। बात समझ में आई? तो बिल्कुल बेसिक से बात कर रहे हैं आप, देख ही रहे होगे कुछ टफ नहीं हुआ इसमें। अगला देखिए, अगला सवाल आता है एच बाई आर वाले सवाल में लैंग्वेज ऐसे होती है बेटा, height is ten times the range, height is five times the range, ये सारी बातें होती है। तो याद रखना एच बाई आर का वैल्यू होती है टेन थीटा बाई फोर, और ये ratio से बहुत सारे सवाल बन जाते हैं। कई बार बोलते हैं Height इतनी है और रेंज इतनी का ratio ये निकालो, ये सब कुछ करो, तो यहाँ बहुत बार क्या होता है टेन थीटा निकाल कर टेन थीटा से आपको साइन या कॉस थीटा निकालना पड़ता है बेटा, ठीक है। तो वो सिंपल चीजें होती है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। देखो तो साइन थीटा की जो वैल्यू होती है वो होती है बेटा टेन थीटा अपॉन में वन प्लस अंडर रूट में one plus tan square theta, ठीक है। और कॉस थीटा की वैल्यू होती है डायरेक्टली वन अपॉन में अंडर रूट में one plus tan square theta. तो कई बार इसे टेन थीटा निकलवा के साइन और कॉस थीटा निकलवाया जाता है। कैसे? One plus tan square theta sec square theta होता है, अंडर रूट से सेक थीटा बाहर आ जाएगा, वन अपॉन सेक थीटा ऊपर कॉस थीटा चला जाएगा। देखो इसमें भी ऊपर कॉस थीटा चला गया, tan sine upon cos cos cut के साइन थीटा बचेगा बस। तो बहुत सिंपल फॉर्मूला है, बहुत टफ नहीं होते बेटा, पर इससे थोड़ी सी हेल्प आपको और मिल जाएगी कई जगहों पर। ट्रिग्नोमेट्री का बेसिक है, आई थिंक नाइन टेंथ में करवाते हैं वैसे वाला बेसिक है, तो टेंथ क्लास में होता है ये वाला। मास्टर आप लोगों ने स्कूल में प्रूफ भी करी होगी ये चीज़ें, हमको तो करवाते थे, पता नहीं अब आपको नहीं करवाई तो <laughs> ठीक है, सिंपल सिंपल बातें हो जाती है। तो ये कई बार इसका इस्तेमाल कर लिया जाता है। अब साइन कॉस निकल गया तो अब Height निकलवा लेंगे, साइन लगेगा उसमें, और या फिर रेंज निकलवा देंगे उसमें, साइन कॉस दोनों लगेगा, तो बहुत सारे इसमें फिर फर्दर कन्वर्जन हो जाते हैं। तो ये एच बाई आर बराबर टेन थीटा बाई फोर बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है बेटा, एट थीटा बराबर forty five degree, one of the most important case होता है ये, जो सबसे ज्यादा सवाल इसी पे बनते हैं।
फटाक। इस केस में आप रखो 45 10 45 1 हो जाएगा, तो इसमें क्या होता है, हाइट जो हो जाता है वो आर बाय फोर हो जाता है। अच्छा ये आर बाय टू है, ये टोटल आर है रेंज, तो रेंज का आधा का भी आधा आर बाय फोर हाइट होता है। इसका अगर एक्स कॉमा वाई कोऑर्डिनेट निकालूंगा तो एक्स होगा आर बाय टू और वाई आ जाएगा आर बाय फोर। अगर रेंज का कोऑर्डिनेट निकालूंगा तो आर कॉमा जीरो हो जाएगा, स्टार्टिंग वाले पॉइंट का जीरो कॉमा जीरो हो जाएगा। तो सिंपल सवाल होते हैं, मुश्किल नहीं होते बेटा, और थोड़ा सा इस टाइप के सवालों पर भी ध्यान दो। सवाल कैसे होंगे, रेंज इज बराबर to height, range is ten times the height, range is इतने times the height, height is the time the range, ऐसा कुछ भी सवाल में लिखा होगा लैंग्वेज में, ठीक है। अगले टाइप के सवाल होते हैं सेम आर और मैक्स आर के। तो याद रखना बेटा, बोलेंगे दो Projectile है, एक को फेंका थीटा वन पे, एक को फेंका थीटा टू पे, और रेंज दोनों की सेम आ गई, तो क्या हो जाएगा इस केस में, ये कब हो सकता है, रेंज सेम कब हो जाती है बेटा, जब थीटा वन और थीटा टू का सम कितना होता है, 90 डिग्री होता है। अच्छा इसमें बताए आपको कभी भी दो, जैसे कोई भी एंगल देके पूछा हो रे, कि रेंज का ratio निकालो, सेम रेंज है तो ratio one is to one आ जाएगा हमेशा, पर ये ना घुमा घुमा के एंगल देते हैं बहुत बार, आपको ऐसे दे देंगे देखना, जैसे 45 माइनस थीटा एक एंगल दे दिया, 45 प्लस थीटा एक एंगल दे दिया, देखो जोड़ोगे तो 90 आ जाएगा। 30 60 तो समझ में आता है कि चलो 30 60 में तो दिख रहा है 90 आता हुआ, पर कभी से दे दिया 30 minus theta and 60 plus theta, जोड़ो थीटा थीटा तो कट ही जाएगा, 30 60 90 हो जाएगा। तो सेम ही चीज है, घुमा घुमा के दे देते हैं कि जब भी जोड़ने में हम 90 आता है तो रेंज जाती है सेम। और रेंज मैक्सिमम कब होती है बेटा, रेंज मैक्सिमम होती है एट थीटा बराबर 45 डिग्री। जब आप 45 डिग्री पे फेंकते हो बेटा तो आर मैक्सिमम हो जाता है, और 45 डिग्री पे क्या बातें होती है बेटा, एच आर बाय फोर होता है, अभी जस्ट अपन ने पढ़ा, ये आर बाय टू पर ये आर है, और रेंज की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो आती है यू स्क्वायर बाय जी, ठीक है, सिंपल सी बात होती है, ठीक है, sorry two U square by G, नहीं नहीं U square sine two theta by G था ना, हाँ यू स्क्वायर बाय जी आती है इसकी वैल्यू, समझ रहे हो बात को? तो बहुत टफ नहीं होता बेटा, ठीक है। रेंज की मैक्सिमम वैल्यू निकाल लेते हैं अपन यू स्क्वायर बाय जी से। क्या बात समझ में आई बेटा, बताओ क्लियर है बात है? इसमें कुछ बहुत टफ तो नहीं लग रहा ना कि बहुत टफ कुछ पढ़ लिया अपन ने? और तो हाइट इस केस में क्या हो जाएगी, इसका वन बाय फोर हो जाता है, तो U square by sine square theta by two G होता है, वो उससे भी निकाल सकते हो आप, यू इसका आर बाय फोर हो जाएगी रेंज, तो U square by four G हो जाएगी। तो इसे आप बहुत इजीली इसमें फर्दर खेल सकते हो सवालों में, कोई बहुत टफ सवाल नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए तो ये सेम है रेंज और मैक्स रेंज का केस बनता है। Horizontal projectile की थोड़ी और बातें कर लें बेटा, एक दो सवाल उसमें और बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। किसी को भी ऐसे फेंका आपने, टाइप सिक्स सवाल होता है, फेंका आके से टकरा गया, ठीक है। तो अपन ऑलरेडी जो बातें कर चुके हैं, टाइम ऑफ फ्लाइट तो क्या हो जाता है इसमें under root two H by G होता है, टू एच बाई जी हो जाता है, ठीक है। और क्या हो जाता है आपका रेंज निकालना सीखा आपने, U X into time of flight under root two H by G, range निकाल लिया आपने, टाइम निकाल लिया आपने। और भी चीजें इसमें निकाली जा सकती है, एक तो वी निकाला जा सकता है। देखो एक्स डायरेक्शन में तो हमेशा वी क्या रहता है, वही सेम ही रहेगा, यू वही रहेगा। वाई डायरेक्शन में जो वी है वो under root two G H से निकाल सकते हो आप, ड्रॉप वाला केस में। वाई में तो ड्रॉप हुआ है ना, under root two G H से निकल जाएगा। तो जहां पे एंगल ऑफ स्ट्राइक पूछ रहे थे, कितने एंगल पर थीटा टकराएगा, थीटा स्ट्राइक, तो टेन थीटा स्ट्राइक आप दे सकते हो वाई डायरेक्शन का अपॉन में एक्स डायरेक्शन का। वाई में क्या आ जाएगा under root two G H, और एक्स में तो वही यू है जिससे फेंका, एक्स में स्पीड नहीं बदलती। तो ये कुछ क्वेश्चन इस तरह के Horizontal projectile के पूछ लेते हैं, सिंपल होते हैं, टफ नहीं होते, बस परेशान करने के लिए पूछ लेते हैं कभी कभी, ठीक है। कई बार क्या कर देंगे, इनमें से एक दे देंगे, दूसरा पूछ लेंगे, कर देंगे चीजें। इस वाले क्वेश्चन में मैजिक नंबर भी लगता है, कई बार ऐसे दे दिया 80 मीटर की हाइट है तो आप बोलोगे 4 सेकंड में गिरा, 520, 45, 80, 125, 180 पढ़ा ना अपन ने, उससे डायरेक्ट आप टाइम ऑफ फ्लाइट निकाल सकते हो। सेम स्पीड आप फट से निकाल सकते हो, एक सेकंड में 10, 20, 30, 40, 50 जो बढ़ती है। तो वन डी का बहुत यूज होता है हॉरिजॉन्टल में। चलिए अगला है सेम, अगला टाइप है same done done in different direction. कभी बोला सेम दम लगाया या सेम फोर्स से फेंका या सेम एफर्ट लगाया, जब भी सवाल में लिखा होता है इसका मतलब होता है यू है सेम, यू क्या है सेम है। इसका एक सिर्फ इंग्लिश का गेम है, जब भी बोला सेम दम मतलब यू सेम हो जाता है। तो इसमें एक बहुत फेमस सवाल आता है कि किसी को अगर आप आर डिस्टेंस तक फेंक सकते हो या you can throw maximum up to distance R, ठीक है, maximum maximum you can throw, throw का मैक्स डिस्टेंस है आर, तो थ्रो की मैक्स हाइट बताओ, थ्रो की मैक्स हाइट। अब ये सवाल में क्या होता है, ये इस थ्रो की तो एच बाय फोर होगी, ये बात नहीं कर रहे बेटा, आंसर ये आर बाय फोर जो है एच, ये नहीं है आंसर। वो बोल रहे हैं इतना ही सेम स्पीड से तो ऊपर दम लगा के फेंक दो सड़क, तो ये कितनी हाइट तक जाता है, तो इसका आंसर एच बाय टू निकल के आता है। सो इसका आंसर आर बाय टू निकल कर आता है, ठीक है। कि अगर आप जो है अगर पूरा दम लगा के 100 मीटर दूर तक फेंक सकते हो, वो 100 मीटर जब फेंका है, जैसे एक और सवाल का एग्जांपल समझा रहा हूँ, इस चीज को ध्यान से देखना बेटा। मैंने बोला आपने पूरा दम लगा के 100 मीटर फेंका, ठीक है, इसमें 100 मीटर जब आपने फेंका, इसमें आपकी हाइट हो जाएगी इसका बाय फोर पच्चीस मीटर। ये नहीं पूछ रहा है, ये बोल रहा है इतना ही दम ला के अगर ऊपर फेंक देते इतने दम दूस, तो ये पचास मीटर तक चला जाता, इसका आधा। तो ये सेम टाइप के दम एंड डिफरेंट direction ऐसे सवाल होते हैं। और दो अलग अलग direction भी कर सकते हो, बस सेम दम लगाया मतलब सेम वेलोसिटी बोला है या सेम स्पीड बोला है, ठीक है, सेम वेलोसिटी नहीं सेम स्पीड की बात हो रही है। अगला सवाल आता है Trajectory के ऊपर। Trajectory आपकी इक्वेशन होती है एक्स और वाई की, एक्स एंड वाई की इक्वेशन विदाउट टाइम, इसमें टाइम नहीं यूज कर सकते। तो जो इक्वेशन अपन निकलते हैं Projectile के लिए जूम से, इसको ओरिजिन मानते हैं, ये निकल जाती है y बराबर x tan theta minus x square g by two u square cos square theta. इसमें इसके दो वेरिएशन होते हैं, x tan theta minus g x square by two u square, जो कॉस स्क्वायर का सेक्स स्क्वायर होगा ऊपर जाके sec square one plus tan square theta लिख सकते हो आप। और सबसे इंपॉर्टेंट वन वेरिएशन होता है x tan theta common one minus x by r range. तीन वेरिएशन होता है Trajectory के इक्वेशन के, तीनों का अपना अपना यूज होता है, ठीक है। बहुत सारी चीजें से आप निकाल सकते हो, जैसे आपको इक्वेशन इस टाइप से दे रखी है y बराबर four x minus two x square, तो ये Trajectory दे रखी है, आप कंपेयर करके चीजें निकाल सकते हो। आप बोल सकते हो भैया ये कंपेयर कर लिया मैंने, फोर आ गया टेन थीटा की वैल्यू और टू आ गई है बचे हुए की वैल्यू, तो अब टेन से कॉस निकालना आता है, टेन से कॉस अभी सीखा मैंने निकालना, one upon under root of one plus tan square theta, जो आपको बताया वो एच बाई आर बराबर टेन थीटा बाई फोर में, तो वहां से कॉस थीटा आ जाएगा, यू निकल कर आ जाएगा। तो ऐसे बहुत सारी चीजें आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। तो Trajectory की इक्वेशन इज वेरी हेल्पफुल जब एक्स और वाई में इक्वेशन होती है, टाइम नहीं होना चाहिए। वही Horizontal projectile जो है बेटा, उस पर Trajectory कैसे बनाओगे, टू ऐसा जाएगा, उसमें बस स्टार्टिंग में फेंकने का थीटा क्या है, जीरो डिग्री है, देखो सीधा फेंक दिया ना, तो थीटा को आप जीरो रख दो, तो y बराबर ये तो घट जाएगा, माइनस टेन जीरो जीरो होता है, x square by g by two u square cos zero one होता है। तो ये आपकी सिंपल कुछ नहीं, बस ये हटा दो, ये आपकी किसकी इक्वेशन बन गई, Horizontal projectile की। बात समझ में आई बेटा? बड़े इजीली सवाल हो जाते हैं, ठीक है। सिर्फ इतना इतना हटा दो, हॉरिजॉन्टल की बन जाएगी, अलग से याद करने की जरूरत नहीं है। इसको दस दस बार लिख लिख के याद किया अपने क्लास में बेटा। इक्वेशंस बड़े इंपॉर्टेंट इक्वेशंस होती है। तो अगला सवाल डायरेक्ट Trajectory पे आता है। कैसे? मैंने बोला दीवार है, दीवार से फेंका है इस डिस्टेंस पे, इतने कभी बोलते कोई से भी, मतलब देखो मैक्सिमम हाइट के अपने लिए अपने पास फॉर्मूलेज हैं मैक्सिमम हाइट के लिए, पर किसी भी रैंडम में पूछे भैया इस एक्स डिस्टेंस पे वाई क्या होगा, या ये हाइट जो है ये कौन से डिस्टेंस पर आएगी, कोई भी रैंडम पॉइंट के लिए, इसमें Trajectory यूज करते हैं, ठीक है। बहुत सिंपल चीजें होती है। अगले टाइप का सवाल होता है planing with V X and Vtop. Simple सा रूल है बेटा, V X does not change, V X does not change, कभी भी स्पीड जो है वी एक्स direction की वो चेंज नहीं होती है, सिंपल सी चीज होती है बेटा। तो उसके ऊपर बहुत सारे सवाल खेल सकते हो आप कि यहाँ से कहीं पर ही फेंका आपने किसी भी पॉइंट पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, सबसे टॉप पर भी हमेशा एक्स direction की स्पीड तो वी एक्स क्या रहता है, सेम रहता है। तो मुझे ऐसा बोला कभी कोई भी दो direction की बात कर दी तो बोला यहाँ पे स्पीड you one है, एंगल थीटा वन है, यहाँ स्पीड you to है, एंगल क्या है, थीटा टू है, या वी वन वी टू मिल लो। तो एक्स में, सॉरी ये तो एक्स में दे दी मैंने दोनों में, स्पीड इधर you one है और स्पीड इधर you to है, नहीं स्पीड इधर you to है, दोनों का cos component U one cos theta one, U two cos theta two, ये सेम आएगा। तो U one cos theta one हमेशा किसके बराबर होगा, U two cos theta two के, एक्स में सेम आ जाएगा बेटा, ठीक है। इसमें एक टॉप वाला सवाल आ जाता है बेटा कि अगर लेट से मैंने यहाँ पे स्पीड फेंका यू से थीटा पे, टॉप पे सिर्फ स्पीड कौन सी बचेगी, u cos theta x direction की बचेगी बेटा, डायरेक्ट गेम है। तो मैं बोल सकता हूँ डायरेक्ट यू टॉप, इसे बोलते हैं यू टॉप। थीटा याद रखना किससे, हॉरिजॉन्टल से, वर्टिकल से भी एक बार पीवाईक्यू में आ गया था, तो कॉस का साइन हो जाएगा। तो U top is equal to U का कॉस थीटा, या kinetic energy at top half M V U square square हो जाता है, काइनेटिक एनर्जी स्टार्टिंग वाली इंटू कॉस स्क्वायर थीटा, ऐसे भी कर सकते हैं बेटा। बहुत सिंपल सी बात होती है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। इसे सबसे कॉमन एंगल 60 डिग्री वाला पूछते हैं कि कॉस 60 वन बाई टू जाता है ना बेटा, तो एट थीटा बराबर 60 डिग्री, थीटा बराबर 60 degree, U top is U by two, और काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी at top K by four. 45 degree पे क्या होगा, U top cos 45 one by root two होता है, और kinetic energy at top initial by two हो जाएगी, स्क्वायर हो जाता है बेटा। तो ये बहुत सेम सिंपल सिंपल से क्वेश्चन होते हैं, बहुत टफ कुछ चीज़ें आती नहीं है, सिंपल सिंपल सवाल बनते हैं ये वाले। बात करें अलग अलग एंगल्स होते हैं बेटा, तो एक स्टार्टिंग वाला जो एंगल होता है, देखो समझो सारे एंगल सिखा देता हूँ, जिससे फेंकते हैं वो एंगल ऑफ क्या बोलते हैं उसको, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन बोलते हैं, थीटा पी। जिस पे आके टकराता है इसे एंगल ऑफ स्ट्राइक बोलते हैं, थीटा एक्स, प्रोजेक्शन ऑफ स्ट्राइक का एंगल हो गया, ठीक है। अब ये दोनों हमेशा बराबर होते हैं ऑब्लिक के लिए, बस नेगेटिव हो जाएगा, theta strike minus of theta P हो जाएगा। टेन थीटा प्रोजेक्शन का क्या हो जाएगा, U Y by U X, U X U Y और यू एक्स है यहाँ पे, यहाँ पे क्या आ जाएगा, V Y by V X, टेन थीटा स्ट्राइक क्या आ जाएगा, V Y by V X. अब जनरली एक्स यू तो सेम ही रहता है, वी जो है जस्ट यू वाई का माइनस वी वाई हो जाता है और कुछ नहीं, इनिशियल का देखा जाए तो। पर ये एंगल किसी भी किसी भी पॉइंट पे निकाल सकते हो आप। तो यहाँ पे स्पीड v है तो इस पॉइंट पे भी थीटा एंगल होगा कुछ, किसी भी टाइम पे थीटा को Angle of motion बोलते हैं। तो थीटा किसी भी टाइम पे निकालने के लिए क्या कर सकते हो, हमेशा वही करना होता है। टेन थीटा किसी भी टाइम पे क्या होगा, V Y by V X होगा। एक अलग चीज आती है Angle of elevation. ये क्या होता है बेटा, या Angle of elevation होता है, जनरली स्टार्टिंग पॉइंट से देते हैं, ये डायरेक्ट ये वाला एंगल होता है, अल्फा से लिखते हैं जो ऐसे बना रहा है। तब ये इसमें वेलोसिटी का कोई रोल ही नहीं होता, कितना वाई डिस्टेंस है कितना ये एक्स है ये बोलते हैं। टेन अल्फा आप डायरेक्ट दे सकते हो बेटा, कैसे, वाई बाई एक्स से। सिंपल सिंपल बात होती है, कुछ मुश्किल नहीं होती ये चीज़ें। अच्छा ये वी वाई वी एक्स कैसे निकाल सकते हो किसी भी टाइम पे, जैसे मुझे टेन थीटा निकालना है V Y by V X, तो वी वाई क्या होता है, यू ऊपर speed u sine theta minus g t, first equation of motion, और ये तो हमेशा यू कॉस थीटा ही होता है, एक्स में चेंज नहीं होता। Tan alpha y by x, y height की second equation of motion u sine theta t minus half g t square, और एक्स तो हमेशा यू कॉस थीटा टी होगा। ऐसे निकाल सकते हो। तो बहुत सिंपल सिंपल चीजें होती है, टफ नहीं होती, बस एक बार आ जाए तो हमेशा बन जाती है। ठीक है बेटा, चलो अगली बात देखिए इसमें क्या हो जाता है। थैंक यू, अरे खत्म हो गया, एक पॉइंट और बताना था बेटा, ठीक है, लास्ट टाइप का सवाल बता रहा हूँ, उसका खत्म कर देंगे इस चीज को अपन। कौन सा टाइप चलेगा ये वाला, टाइप 11 है। टाइप 11 होता है dot product zero, dot product is zero वाले सवाल से तीन सवाल बनते हैं जब परपेंडिकुलर होती है चीजें। पहला बनता है बेटा, अगर मैंने किसी को भी यहाँ यू स्पीड से फेंका थीटा एंगल पर जाकर, थोड़े टाइम के बाद में स्पीड हो जाएगी v, कि ये दोनों परपेंडिकुलर होंगे। इसका टाइम निकल कर आता है u by sine theta g, u या u cosec theta by g, इसका टाइम ये निकलते आता है जब ये आपस में खुद की स्पीड से परपेंडिकुलर हो जाती है। डॉट प्रोडक्ट के जीरो से आप सॉल्व कर सकते हो, वेक्टर का कंसेप्ट लगता है बेटा, और ये डायरेक्ट याद होने चाहिए तीन सिंपल सिंपल चीजें। अगेन मैंने एक को इधर फेंका you one से हॉरिजॉन्टल, एक को फेंका इधर you to से हॉरिजॉन्टल, थोड़े टाइम के बाद दोनों की जो स्पीड होगी वी वन और वी टू, वो दोनों क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर हो जाएगी। इसमें जो टाइम लगता है वो निकल कर आता है under root u one u two by g. Dot product zero करना होता है बेटा।
और सेम इधर फेंका you one से, इधर फेंका you to से, तो थोड़े टाइम बाद जाकर इनकी स्पीड नहीं, अब बात है पोजीशन है, तो ये जो पोजीशन होती है ना ये वाली are to, इसकी पोजीशन क्या है यहाँ पे, ये आर वन, ये परपेंडिकुलर हो जाएगी, तो इसका जो टाइम होता है वो कैसे निकल जाता है, two under root U one U two by G. तो लगभग सेम ही होता है, याद रखना बड़ा ईजी है ये चीजें। तो तीन सवाल आपके वेक्टर वाले आ जाते हैं, ये बहुत बार क्लास में होते भी नहीं है क्योंकि ये करने का बहुत सेंस नहीं है, थोड़ा सा इसमें काफी लेंदी चीजें चली जाती है, तो आपको ये तीन चीजें याद रखनी पड़ती है। याद रखना ऐसे दो ऐसे फेंके अपोजिट direction में, velo-, time at which velocity is perpendicular, time at which position is perpendicular, ठीक है। यहां तो कुछ नहीं, सेम मेरे, मेरे से ही मेरी वेलोसिटी परपेंडिकुलर हो गई, ये चीज हो जाती है। कैसे करते हैं बेटा, अगर आप यू दोनों तरफ वेक्टर इक्वेशन लिखो, you sine theta, यहाँ पे क्या हो जाएगी, वाई direction की इक्वेशन क्या हो जाएगी, वेलोसिटी क्या हो जाएगी, किसी भी टाइम पे निकालोगे तो आप you x और यू आई का, तो देखो माइनस यू आई यहाँ पे माइनस यू आई कैप, यहाँ यू आई कैप, और वाई में minus G T J cap हो जाएगा। दोनों को लिख के डॉट करके जीरो कर दो, आंसर आ जाता है। बहुत डिटेल में आने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट तीन ही सवाल बनते हैं और कुछ भी नहीं होता है इसके अंदर, ठीक है। Thank you very much बेटा, सारे टाइप के सवाल, सारे फॉर्मूला के रिवीजन करवा दिए। आपका थर्टी मिनट रिवीजन है जो आपके लिए लेकर आया आपका बड़ा भाई प्रोफेसर, प्रोफेसर लाया भैया आपके लिए। I am not professor, I am your professor, हम भाई पहले हूँ बाद में टीचर हूँ, ठीक है। तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए। और अगर आपको सही लगा थर्टी मिनट का रिवीजन, और मैंने ट्राई किया है कुछ आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी Projectile में, बहुत सारे बच्चों ने बोला मेरे को, तो मैं बच-, बच्चों के लिए भी आपके लिए निकाल दूंगा, ठीक है। चलो बाय बाय, लव यू।